अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले आइड नर्मला जी आप जो भी कहना चाहती हैं बेची जग कहिए जी वो अंशुमन कुछ घंटों पहले शादी के लिए राजी नहीं था और अब अचानक से राजी हो गया तो मन में संदेह तो उठता है ना मॉम वट इस व्रॉंग तानिया शादी ब्या के मामले में जब बड़े बात कर रहे होते हैं ना तो बीच में बोलना अच्छे संसकार की पहचान नहीं है इसने चुप रहो इसके गारंटी में लेता हूँ आप किस पात पे संदेह है कभी तो हम सब को पता चलेगा सुर्भी जी आप इसे संदेह कहिए या फिर अपनी बेटी की भविश्य की चिंता अब देखें ना तानिया अपना सब को छोड़कर आपके घर बहु बनकर रहने को तयार है लेकिन इसके गारंटी कौन देगा कि कल अंशुमन अपने इस फैसले से मुकर न जाए इसके गारंटी में लेता हूँ बिग बी जब एक बार फैसला ले लेते हैं फिर पीछे नहीं आड़ते हैं यही बात मैं अंशुमन के मूँ से सुनना चाहती हूँ नंदन बिल्कुल ठीक कहा है मैं एक बार जो फैसला ले लेता हूँ उसे बदलता नहीं अब तो मूमीठा करवाएं बिल्कुल आओ नंदनी ची निरू बदाई हो अब हम सहीली से दिशधार बनने वाले हैं बदाई हो बदाई हो तुए है हम जानते हैं कि अंशुमन जी ने ये फैसला क्यों लिया है लेकिन हम उन्हें जान बूझ कर इस नर्ग की आप में नहीं कूरने देंगे और ना ही इस घर को बरबाद होने देंगे यह लोग अच्छे नहीं है बड़ क्यों भीया तुमसे पूछा किसी ने मूँ बंद नहीं डख सकते चुप चाब अपना काम करो मूठी मूठी बढ़ के वह यां गूठी तुमसे नहीं के लिए कभी कभी विश पीना पड़ता है हम जान मूच कर अंशमन जी को ये गलत रिष्टों का विश नहीं पीने देंगे तरसा फूंप आप पोल लीजे सुमन तुम ये मत समझना कि मैं कोई त्याग कर रहा हूं अंशमन जी हमें भी पता है सच क्या है पर उस त्याग से बड़ा सच ये है कि आप ए गलत रिष्टे में फसने जा रहे हैं बड़े भीया आपके गमरे में उठी मिलिये अंशमन जी अंगूटी तुम्हारे लिए बनवाई थे क्या एबिभी ये? ये कुछ नहीं है बस असे कोँआ ना वैसे भी मैं वै ना इतना बच्चा नहीं हूँ कि मैं समाज ना भाओ मुझे सब बदान है चलिलिए दिखाए रंदन कुछ नहीं है इसमों वी प्रेस दिखाए रंदन मैं कह रहूं नए इसमों झाल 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 बहुत अची रहेंग है, मुझे बड़पसंद है रिंग? रिंग है? हाई, क्योंद अच्छे बीच्छे अरी अच्छे में आपने ने भी तक फाइनल हुआ है और आपने रिंग भी ले लेली, तैस ग्रेट तने जी देख सकता हूं इतनी जल्दी क्या है परले इंगेजमेंट ने दो अन्शुमन पहले ये रेंग मुझे पहना तो दे अब इफ यू विल एक्स्क्यूस अप आई एक मिनिट देखा, बिट भी एक्तम जुबे रुस्तम निकले सब कुछ एक्तम सुपवास जा रहे हैं रेंग अन्षुमन जी इतनी जल्दी अंगूटी कैसे बनवा सकते हैं I'm sorry मैंने नंदन के सामने नातब किया और क्या करती Otherwise आपको embarrassment होती मुझे पता है कि पहले सुमन की आपके साथ शादी ते हुई थी बद आपको क्या पता था कि सुमन नंदन से प्यार करती है Human Emotions कोई पुरानी बात कोई पुरानी चीज सामने आजाए तो फेर Emotions वापस से जाग जाते हैं You are wrong Tanya ऐसा कुछ भी नहीं कोई पुरानी एमोशन से नहीं जागे सुमन नंदन की पतनी है और यांगूठी तो मैंने I'm very sorry जो माफकर दीजे मेरा वो मतलब नहीं था मैं आपके इंटेंशन्स पे सवाल उठाऊं उससे पहले मुझे मर जाना जाहिए You are such a nice person आपने मुझ से शादी के लिए हां कहा है You are a gentleman और मेरे लिए से बड़ी बात और कुछ हो ही नहीं सकती कोई भी लगकी आप से शादी करके लगी ही फील करें लेकिन हर कोई एक ही नजरीय से नहीं देखता ना आपका और सुमन का रिष्टा सबका अपना अपना नजरीया होता है कोई अंगोठी थी दिदी बढ़के वही आपके कमरे में पड़ी थी मैं जानती हूं आपका दिल बहुत साफ है लेकिन इस साफ की सफाई आप किस-किस को देते रहेंगे अंसे कम मनोर्मा अंटी घर के बाकी लोग सब इस रिष्टे को संदेह की नजर से देखते हैं I know कि आपका इंटेंशन सुमन के प्रती बिल्कुल सही है और सुमन भी बहुत हमिजदार है अंगली उठेगी तो एक लड़की पर ही मतलब सुमन पर सुमन और नंदन के रिष्टे पे भी असा पड़ सकता है आपके भाई का रिष्टा तूप सकता है I love you I really do और आप पर कोई भी उंगली उठाई है मुच्स बिल्कुल बर्दाशनी हुग असलि अगर आप परमिशन दे दो मैं यह रिंग अपने पैस हगलू और अगर किसी ने आपके पैस यह रिंग देख ली तो और कोई वाल तो सवाल न उठे नंदन तुमारी काफी थैंक्यू स्मारा इतनाप फोना वर इस्टुपड गों इत्मी सुपड़ी इस इनन अन्शुमन जैसे जन्टलमन को छोल कि यह बच्चे टाइप्स नंदन के साठी अट्री करीई इसनन इत्मी कितने अच्छे हैं अन्शुमन मसद मुझे कीसी भी हाल में उन्हें अपना लाइफ पार्टनर गुनाना है वाई होक और वाई क्रूक हमें अन्शुमन जी को तान्या जी का सच पता नहीं होगा अन्शुमन जी आप भी कोफी लेंगे नहीं सुमन काफी देर होगी है तुम्हार आमका सुमन कोई तुम पे उंगली न उठाए उसके लिए मुझे तुमसे डेस्टेंस बनाना होगा लेकिन ये सुमन हमेशे मेरे रास्ते में हो जाती है वो अप कॉनसा प्रेज कहती है वो बिल्ली जो तुम्हारा रास्ता काटे उसमर थ्यान रखना होगा थ्यान नहीं मॉम इस बिल्ली को तो रास्ते से कम्प्लीटली हटाना होगा नंतन, छोड़ो हमे नहीं छोड़ूँगा, पत्नी हो तुम मेरी कैसे छोड़ूँगा? हाँ वो सबको बता, आप छोड़ो हमे नहीं छोड़ूँगा एक शर्थ पर छोड़ूँगा यह नो, बस शर्थ को मारना पर नंतन, क्या कर रहे हो तुम? बच्चे हो क्या तुम? उपर से शर्थ रख रहे हो? पागल हो गयो शर्थ घर में क्या हो रहा है? कुछ नहीं हो रहा है. बिटबी की शादी हो रही है. इसमली तुम्हे कुछ समझ ही हैा रहा है холод और हमेमें समझ हा रही है हम तुमें कैसे बता है हम तुमहें बता इपा रहे कुछ ट्यार के मुझे गर में, मुझे वजाया वैं क्यूंह एशको웃ूगा। तो सुनू, पता है, हमने गार्डर में निर्मल आंटे और तानिया जी को क्या बात करते वे सोना प्यार की चक्कर में तुम अपना असली मकसद मत बूर जाना तो सुनू की दॉलत नोटे बिना कैसी चाहेगी, हाँ, वहाँ अमेरिका में तो अपना सब कुछ बरबाद हो चुका है अब राह पहादूर की दॉलत से ही हमारा अमेरिका जाने का रास्ता फुलेगा सारे सपने पूरे होंगे और उस तौलत तक पहुंचने का रास्ता है अन्शुमन आओ, असुमन, आर यू शूर? वो दोंगे ये सब बाते कर रहे थे हाँ, नंदन हमने देखा और सोना खोद है, साथ में केतारी भाईया भी थे अजया, वो दो कितनी युमत की है, मेरे फैमिय को नेशीन अबड, जो चोल करें नंदन नंदन तान्या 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 रखाए जया आपने जाता एक। एकलाओ वाट्ट है और ना.. लटन शांत। लृटन सामत लृटन कि अज़िए तमीज भूल गरो क्या तार्या पर हाथ उटाने की हिमत यह ते तुम्हारी तुम्हारी होने वाली हादी है यह अभी तो इस जनब में बनने से रही दादाजीए यह तोनों माँ बेटी को चूछी है फ्राद और लूटेंरी है इंदर यह का बोल रहा हो तो आपड़ नहीं कहरा हूं भी नंदर ने बात तुम इतने यकीन के सद कै सकते पेगी इन तोनों माी बेटी को थुम्हारी ने खुद यह सब बात करते हुए सुना है यह दोनों इस घर में किस मकसद से आए हैं सब कुछ पता है सुमन को और सुमन के साथ साथ केतारी ने भी सब कुछ सुना है अरे वारे छटके बहुआ नंदन नादानी कर रहा है इतने नादान क्यों हो तुम अब छलनी गवाही देगा सुप का इक केतारी का सुनोगे मार पड़ी थी इक का याद है तो वही देखेगा जो सुमन दिखाएगी इसको और वही कहेगा तो सुमन सिखाएगी और अब जो अंदन बहुआ साधी करने को तयार हो गए है तो सुमन तो कहेगी हिनाई साब समझ में नहीं आता है का दिकत है इस लड़की को कि अंदन बहुआ का साधी नहीं होने दिना चाहती है हम सबसे ज्यादा जानती है इस सुमन को लेकिन तुमको लगता है कि तुम सबसे ज्यादा समझते हो इसको है कि अंदन को नहीं पूछ लेते कि यू नहीं होने देना चाहती है उ तुम्हारी और तान्या कि साथी नंदन के भी कान भर दी इसने नहीं तो कान नंदन अपनी होने वाली भावी पे कई अहाद भाता ऐसे तो तंकार नहीं दिये है हमाई चोटकी ने अपने बच्चों को इस सुमन सावितरी बने ना बने पर नंदन को नादानी करने पे मजबूर कर दिया इसने इसने हमारी महमान है और हम इसको पसंद नहीं करते इस बात का दुस्पनी तो नहीं निकाल रही है नहीं हमारे से अब चाहे जो भी हो अरे पूछो आपनी शुत्रशात्या मूदी को वो बताएगी लेख में आसब जब तुमने मुझ पर आरूफ लगा ही दिया है तो आप तुमेंसे प्रूव करना पड़ेगा हमारे पास इस पात को थापित करने के लिए कोई सब्बूत नहीं है लेकिन हम नहीं समझते कि हमारी बात पर ना यकीन करने की कोई भी बज़़ा हमारे परिवार के पास आप लोग के बद सब कुछ भी नहीं बचा है हाँ तो क्या हुआ मैं तो सुबी जी को बता दिया था सब कुछ बताया था ये भी बताया था कि मेरा तलाक हो चुका है लेकिन मन्नु को नहीं बताया क्योंकि वो मेरी बच्पन की सहली है न उसको बुरा लग जाएगा लेकिन क्या इस वज़े से मेरी बेटी और अंश्मन की शादी नहीं होगी क्या ये सही है सुमन ये सब हमने बता है लेकिन मा आपको एक बात तो नहीं पता होगी कि ये लोग अंश्मन जी के साथ अन्या जी की शादी एक एजेंडा की तरह कराना चाहते हैं यह चाहत को तुम एजेंडा का नाम दे रही है मतलब यह ते तुम मेरे साथ इंजस्टिस का दे रही है और यहां का प्यार यहां के संस्कार देखके यहां के यहां पैटल होने की बात की आंटी, आंटी में कुछ शागी का को पोज़ल रखा रहा है, बिल्कुल सत्पय वचन, लेकिन भावी, सुमन्त की बातों पर यकीन ना करने के लिए हमारे पास कोई कारण भी तो नहीं है, देवर जी, सम्धन जी ने जो कहा उसके बाद और कोई कारण बागी, चाहिए क्या? देखो, ऐसी उच्छी बातों पर हम विश्वास नहीं करते हैं, और ना ऐसी उच्छी बाते दोबारा सुनना चाहते हैं, और ध्यान रहे, सुमन्त राय बहादूर खांदान की बहु है, जी बहु जी, पर बहु जी, आप ही फैसला कीचे, ना कौन तही है और कौन गलत, न सुमन की बात मान के दोनों मा बेटी को धक्के मार मार के घर से बहाँ निकाल देना चाहिए, उस बेटी को बाहु जी, जिसने आपके पोते का जान बचाया है, माना के हमारी स्थिती अच्छी नहीं है, लेकिन अभी हमारी गैरत मरी नहीं है, धक्के मारने से पहले सुमन को हम पर लगाए में इजाम को साबित करना होगा और अगर नहीं साबित कर पाई तो क्यों जटकी नहीं साबित कर पाई तो का साबित करने के जरूब भी क्या है दीदी तान्या ने आज बहुत बड़ी बात कहती खीक है वो हमारे घर की नहीं है कि हमारे बच्चों को नहीं चानती है लेकिन दीदी आप अंचोमर ने सबसे पहले आपको बड़ी मा कहना शुरू किया था मा से भी बड़ा होदा दिया आपको आपने भी उसे सीने से लगाया आपकी गोग में खेल के बड़ा हुआ है वो और आज जब उस पर लांचल लग हैं आप उसके साथ खड़े होनी के बजाद उसी पर इंजाम लगा रही है उसी पर सवाल खड़े कर रही है उस इन आश्रम में जब अपनी बात पर अड़ गया था आपने क्या कहा कि अंशुमन आपको आप इखा रहा है वेकिन आपने एक बार भी समझने के पोशिश नही उसने असा क्यों किया आप इन उसे राम कहना चुनू कियाता ना करका और आज उस राम पर सवाल उठ रहे है और आप उनी सवालों का साथ ए रही है दी तो ये सोच लीजी कि सवाल किस पर उठ रहे है वो भी तब जब सुमन नंदन की पत्ती बन चुकी है उस समय पर माने चाहिए दी शर माने चाहिए